दोस्तों, साल 2022 में भारत ने करीब 119 बिलियन यूएस डॉलर के क्रूड ऑयल यानी कि कच्चे तेल को इंपोर्ट कराया। उसके बाद साल 2022 और 23 के फाइनेंशियल ईयर में करीब 158.3 बिलियन यूएस डॉलर का कच्चा तेल भारत ने अकेले इंपोर्ट कराया है। ये अमाउंट इतना ज़्यादा है जिसके कारण हमारे फॉरेन रिजर्व लगातार खाली होते जा रहे हैं और आज भारत का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और ट्रांसपोर्टेशन इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हो चुका है फॉसिल फ्यूल के ऊपर कि भारत के ये इंपोर्ट्स लगातार बढ़ते रहेंगे। लेकिन इंपोर्ट्स बढ़ने का मतलब यही है कि भारत के जो फॉरेन रिजर्व है लगातार खाली होते रहेंगे और इससे भारत को लॉन्ग टर्म में बड़े नुकसान उठाने पड़ सकते हैं। और ये चीज़ें आगे चल के बढ़े ना, इसलिए भारत सरकार ने बड़े सॉल्यूशंस निकाले हैं और हमें इसके ऊपर डीप डाउन रिसर्च करने की भी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि भारत के पास कोई भी नेचुरल रिसोर्स बड़ी मात्रा में नहीं है। इसलिए हमें अल्टरनेटिव फ्यूल्स जैसे कि हाइड्रोजन, बायोफ्यूल्स, बायोगैसेस, इन सभी को प्रोड्यूस करने की ज़रूरत है जिससे हम अपनी ये डिपेंडेंसी कम कर सकें। तो इसी कड़ी को आगे जोड़ते हुए भारत की दिग्गज oil and gas company ONGC ने बड़ी अनाउंसमेंट की है कि वो भारत के अंदर दो बड़े मेगा प्रोजेक्ट सेटअप करने वाले हैं, जिसमें एक प्रोजेक्ट में करीब 80,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की जाएगी और दूसरे में 85,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की जाएगी। तो पूरी डेवलपमेंट क्या है आज के इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जैसा कि रिपोर्ट्स में आप देख सकते हैं, ONGC ने क्लियरली बताया है कि वो साल 2035 तक अपनी अमोनिया प्रोडक्शन कैपेसिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं और करीब करीब 2 मिलियन मैट्रिक टन का प्रोडक्शन किया जाएगा एक साल में ONGC की तरफ से। यहाँ पर ONGC दो नए प्रोजेक्ट को सेटअप करेगी, जिसमें एक प्रोजेक्ट में करीब 80,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की जाएगी और दूसरे प्रोजेक्ट में 85,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट ONGC करने वाली है। एंड ONGC के जो लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं वो करीब 2038 तक भारत के इसी रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में करीब 2 ट्रिलियन रुपीस की इन्वेस्टमेंट करने के प्लान हैं। वहीं ONGC ने रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि हाइड्रोजन और अमोनिया को प्रोड्यूस करने के साथ साथ वो रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि सोलर पैनल्स और विंड पर भी काम करने वाले हैं, क्योंकि इन सभी के प्रोडक्शन में अगर फॉसिल फ्यूल या फिर कोल का इस्तेमाल किया जाएगा तो वो डेफिनेटली नेचुरली ग्रीन नहीं माना जाएगा। इसीलिए रिन्यूएबल एनर्जी से पावर सोर्स किया जाएगा और बताया गया है कि करीब 4.5 से लेकर के 5 गीगावाट इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी इस पूरी प्रोडक्शन कैपेसिटी में, जिसके लिए ये नए सोलर पार्क्स भारत के अंदर सेटअप करेंगे। देखिए, हाइड्रोजन का इस्तेमाल तो ऑलरेडी फ्यूल और अलग अलग इंडस्ट्रीज में किया जा रहा है, लेकिन बात की जाए अमोनिया की, जहां पर ONGC बड़े प्रोडक्शन की बात करें तो इसका इस्तेमाल एज अ फर्टिलाइजर्स किया जा सकता है। इसके अलावा केमिकल इंडस्ट्री में अलग अलग फैब्रिक, प्लास्टिक, इन सभी के प्रोडक्शन में किया जाता है। रेफ्रिजरेशन में अमोनिया का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट यानी कि फैक्ट्री से जो वाटर निकलता है उसको किस तरीके से ट्रीट किया जाए, उसके अंदर जो हैवी मेटल्स हैं उनको वहां से एक्सट्रैक्ट करने के बाद उस वाटर को रिवर्स या फिर किसी झील में रिलीज किया जाए ताकि पानी में रहने वाली जो लाइफ है वो डिस्टर्ब ना हो। इसके अलावा फूड इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल होता है, कॉस्मेटिक और लैबोरेटरीज के अंदर इसका बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया जाता है। वहीं कई रिसर्च ये भी दावा करती हैं कि अमोनिया को एज अ फ्यूल भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे डायरेक्टली इंटरनल कंबशन इंजन में यूज किया जा सकता है। बस इसके लिए सॉलिड ऑक्साइड इलेक्ट्रोलाइसिस की जरूरत पड़ेगी और उसे आसानी से बनाया जा सकता है। बाकी भारतीय कंपनियों की इस बड़ी तैयारी पर जो भारत को लगातार अपनी निर्भरता को कम कराने के ऊपर काम कर रही है, ऐसी कंपनियों के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखेगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।